मोही जी今मोधी का जनम दिन है आप उनको बदाई क्या कहना चाहेंगे देखे सबसे पहले नरेंदर मोधी जी को अपने जनम दिन नहीं मनाना चाहिए देश के अंदर एक दिन का राष्टी है सोग भी खोशित होना चाहिए साथ साथ दो बड़ी घटना इस देश के अंदर घटित हो चुकी है सबसे बड़ी बात एक हिंदू बेटी के साथ में सबसे बड़ा मुद्दा कि उत्तर परदेश के अंदर एक बेटी के साथ में बलतकार होता है तो दूसरी और एक बेटी को जला दिया जाता है तो नरेंदर मोदी जी, किस मुँ से अपना जनन दिन बनाएंगे, इस बात को आप मुझे बताईए, दूसरी बात, आज इस देश के अंदर सबसे बड़ा और सबसे बुरा दिन है, ये कह सकते हैं देश के अतिहास का, देश के अंदर उत्तर पर देश के अंदर, बाबा जी बुल्डोजर से काम नहीं चलेगा, बुल्डोजर बलतकारियों के घर पर चलाईए, ठीक है न, और बलतकारियों को 20 चौराय पर फांसी पर लटकाईए, सुनिजे, बाबा जी तो एकदम गायब है, बाबा जी ने कोई स्टेटमेंट दिया है, अगर आप ने हातरस के अपरा लखिमपुर की बेटी जिन्दा होती, लखिमपुर की बेटी के साथ वो घटना नहीं हुई होती, अगर आपने अपनी पार्टी के MLA कुल दिप सिंग सैंगर को फांसी के फंदे पर जुला दिया होता, तो आज लखिमपुर की बेटी जिन्दा होती, अगर आपने राम र आप सरकार का साथ दे रही है, सरकार का साथ दे रही है, आपको सोचना चाहिए, कि वो बेटी, मैं आपको एक बात बोलता हूँ, आप हर चीज को स्टेटमेंट से तुरिना कर देते हैं, कहीं किसी की जान चली जाए, तो वहाँ पर सरकार मुआपजा दे देती है, अरे मुआ जिन्हों ने जिस तरीके से बेटी के साथ दुसकरम किया है उनको फांसी की सजा होनी चाहिए मुआपजा नहीं चाहिए और अगर आपको मुआपजा चाहिए तो मैं मोईच शर्मा मैं आपसे एक बात खुले आम कहता हूं कि सरकार अगर फांसी लगाती है तो हम उन परिवा को अपनी तरब से मोईच शर्मा एक लाख उर्पे देंगे ये बात मैं बोलता हूं मैं अपने परिवार की तरब से में उस परिवार को जाके एक लाख उर्पे दूँगा और अगर अगर सरकार कईगी तो सरकार के रहात को उसमें दूगा एक लाख रुपे दूगा जाके अगर सरकार उन अपरादियों को फांसी की सजा देती है तो अगर सरकार के बादियों के साथ बलतकार की घटना है दिन परती दिन बढ़ती जा रही है आपका उत्तर परदेश एक असरक्षित परदेश बन गया है उसको उत्तम परदेश बनाईए और आप बात करते हैं बिहार के जंगल राज की चलिए बिहार में तो एक बार को गोली चल रही है आपके यहां तो बेटियों की इजट और आबरू लुट रही है लेकिन देश की मीडिया बिहार का जंगल राज दिखाती है उत्तर परदेश का जंगल राज नहीं दिखाती जहां बेटियों के साथ बलतकार की घटना हैं बढ़ रही है लेकिन आज सवाल उन त पर दिखा रही है कि जो आरोपी हैं मुस्लिम समधाइस हैं एक बात आप मुझे बताइए बलतकार करने वाले चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लमानों मुस्लमानों बलतकार किया है कि ये बताये ना आप बलतकारियों में जाती हैं धर् Laodha? अरे स्मिती रानी की बेटी का आप बार के ओपर आरोप उठाईए, स्मिती रानी जी ऐसे बिलबिला उठती हैं और सदन में खड़े ओकर चिलाती हैं, लखिमपूर के मामले में चुप और मौन हो जाती हैं, क्योंकि वो बेटी किसी गरी मा की बेटी है, वो बलतकार उत्तर परदेश में होता है, जहां योगी जी की सरकार है, और योगी जी और मोदी जी को इनके सारे नेतर और मंत्री परणाम और नत्मस्तक करते हैं, मैं उत्तर परदेश की जनता को कहना चाता हूँ, कि अगर आप आज भी नहीं समझे, तो वो दिन दूर नहीं है, जब इस अगर ये देश गुलाम तो हो गई होगा, साती सात इस देश की महिलाएं सडकों पर निकलने पर क्या, घर से बाहर निकलने पर बैन लग जाएगा, क्योंकि पता नहीं कब कौन है वनियत का सिकार महिलाओं के साथ करते हैं, इन्दू को सामी, उन्होंने अगर बिल्किस वा करीब माओं की बेटियों के साथ हो रहा है, बलतकार जो है, ये बलतकार में हिंदू और मुस्लमान तरास रहे हैं, ये कभी बेटियों को इंसाफ के लड़ाई नहीं लड़ते, असल में जिसकी पार्टी के नेता असेंबली में बैठकर पॉर्न वीडियो देखते हों, वहा आप महिला सुरक्सा की सोचते हैं, ये बताईए आप मुझे, ये कहा जा रहा था कि राम राज बंदा है, देखिए, राम राज की बात मत करिये, और राम को बदनाम मत करिये, ठीक है न, राम के सुननी जिए, मैं क्या बोल रहा हूँ आप से, राम को पढ़के देख लीज राम कर दी जाती है, और आप बात कर रही है राम राज्य की, ये कैसा राम राज्य है, और राम राज्य की बात करें, चाहिए आप रामन की बात करें, कभी रामन ने भी, किसी इस तरी के साथ में, मा सिता उनके पास जरूर थी, लेकिन कभी उनके साथ इस प्रकार का दुर रहेंगे और वो बलतकारियों का दाग आपका भी नहीं अटा सकते इस देश ने हातरस कांड देखा इस देश ने उन्नाव कांड देखा इस देश ने हातरस के बाद में दिल्ली के अंदर निर्भया कांड देखा इतनी सारी दर्दनाग घटनाओं के बाब जूद अगर इस एक सक्त एक्षन ना ले इस देश की सरकार कोई सक्त एक्षन ना ले तो बड़े दुर्भाग्य की बात है दूसरी बात ये अगर नरेंदर मोदी जी का उनकी भती जी का बटवा चुर जाए एक सेकिंड में मिल जाता है और बेटी के साथ बलतकार हो जाए तो बलतकारियों को पुलिस वालों को कहा है तो चौबिस घंड़े के अंदर पकड़े गए न तूसर अपराधियों को पकड़े जाने से क्या होगा मैं आप से एक बात क्या पहुंग शुन मिजिए अपराधि तो कुल्दिप सिंग सेंगर भी बखड़ा गया राम रहीं भी पकड़ा गया चिर् इन बलतकारियों को फास्ट्रेक कोट के जरीए फासी दे दी गई होती तो मैं आज भी कहता हूँ लखिमपुर की बेटी आपके और हमारे बीच जीवित होती आज हातरस की बेटी आपके और हमारे बीच जीवित होती लेकिन इन बलतकारियों को देखिए आप इस सरकार के नेताओं को देखिए ये बलतकारियों में जाती धरम और मजबत रास्ते हैं मैं पूछता हूं बिल्किस बानो एक महिला है या मुसल्मान है पहले क्या है पहले महिला है ना तो आप महिला की बात करिए आज हातरस में जो जिस परकार की घटना होती है या लकिम पुर्खीडी में जो घटना होती है या एक बेटी को जला दिया जाता है क्या ये घटना है एक महिला को हिला कर नहीं रखती है एक महिला जो असेंबली में सदन में बैठके चाहें तो उन महिलाओं के लिए आवाज उठा सकती है लेकिन नहीं उठाती है क्योंकि जनाब भापर योगी जी का सासन प्रणाली है योगी जी और मोदी जी मिलके इसमितिरानी को अगली बार मंतरी नहीं बनाएंगे अगर वो उनकी बुराई कर देंगे और महिलाओं के अवाज उठा देंगी लेकिन मैं बता दूँ आपको मंतरी बनाने वाला समितिरानी जी इस बेश की जनता है नरेंदर मोदी या मिस्सा नहीं है तो आप अगर महिला होते हुए महिला के अवाज नहीं उठाती है तो भूल जाईए कोई महिला आपको वोट देगी भी और आप भारत देश के पूर प्रधान मंतरी को चूडियां भेजने का काम कर रही थी अगर आप लखिम पूर खीडी के अपरादियों को सजा ना दिलवा पाएं उनको सजा से मतलब यह नहीं कि जेल के अंदर डाल दें अगर फासी के फंदे पर ना जुलवा पाएं तो वही चूडियां अपने प्रधेश के नेता और मंतरियों को दे दीजेगा और कह दीजेगा वो चूडियां पहन ले क्योंकि आप अगर इस देश में बेटियों की इज़त और आबरू की हिपाज़त नहीं कर सकते तो आप लोगों का नेतार मंतरी की कुर्शी में बने रहने का कोई हक नहीं है